हेलो दोस्तों SKD Official YouTube channel में आपका स्वागत है। देखते हैं सेम कॉइन हमने जो surface area, total surface area of the cylinder निकाला था, सेम कॉइन हम ले लेते हैं और इसकी मदद से volume of the cylinder find करते हैं। Volume of the cylinder के लिए फिर वही हमारे पास जितने भी COINS हैं उसमें हमारे पास नाइन COINS अभी नाइन COINS में से एक कॉइन को हम देखेंगे तो इस अब, हमने टोटल सरफेस एरिया के लिए क्या लिया था, सरकमफ्रेंस लिया था। अभी हमको चाहिए क्या, volume. Volume क्या कहलाता है, किसी भी शेप का volume होता है उसकी कैपेसिटी, कितना मटेरियल है वो, टोटल मटेरियल इज volume. ठीक है, तो अगर हम इसमें देखेंगे तो सपोज ये सर्कल है, ठीक है, तो इसका टोटल मटेरियल क्या कहलाएगा, इसका एरिया पाई आर स्क्वायर. ठीक है, अगर हम इसकी थिकनेस को नेग्लेक्ट कर देंगे तो पाई आर स्क्वायर इसका कहलाएगा। ठीक है, और अगर इसके थिकनेस को वन यूनिट मानेंगे तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा इसका पूरा मटेरियल। ठीक है, वैसे ही सभी COINS को put together such a way looks like a cylinder. ठीक है, इस तरीके से हम उसको टुगेदर रखते हैं कि वो cylinder के जैसा दिखाई दे। हमारे पास नाइन COINS हैं तो सभी का जो एरिया है उसको ऐड कर देंगे तो nine time pi r square हो जाएगा। ठीक है, तो nine time pi r square जो होगा उस इन COINS का क्या हो जाएगा, volume निकल आएगा। ठीक है, अगर हम कॉइन बढ़ाते चलते हैं, है ना, इंक्लूड करते हैं मेनी COINS, हमको पता नहीं कितना COINS है ना, तो उस कॉइन को, नंबर ऑफ COINS को हम सपोज एच से डिनोट करते हैं क्योंकि वो लेंथ बनता है एक्चुअल में, नंबर ऑफ COINS लेंथ बनेगा, तो एच से डिनोट करेंगे तो जो एरिया ऑफ द सर्कल है वो एच के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। जैसे कि नाइन COINS का हुआ था nine multiply pi r square, वैसे ही एच का मल्टीप्लाई इनके pi r square, pi r square जो एक सर्कल का एरिया है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो पाई आर स्क्वायर एच, तो that is volume of the cylinder, right. देखिए दोस्तों कितना इजी है, कितना इजी है इसके CONCEPT को समझना, total surface area, lateral surface area और बेस एरिया को समझना ऑफ द cylinder. इसी तरह के, के विभिन्न CONCEPT, डिफरेंट CONCEPT को इजी तरीके से समझने के लिए, activity के माध्यम से समझने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें ताकि आपके दोस्तों को भी इस, इसका लाभ मिल सके। ओके, थैंक यू दोस्तों।